Hello everyone, welcome to my channel Mohit sir's lecture. बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए class 10th से जो आपका चैप्टर है सेवेंथ चैप्टर यानी कि coordinate geometry, उसकी exercise 7.2 आज मैं आप लोगों को कराऊंगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 1 मैंने पहले ही लिख दिया है, find the coordinates of the point which divides the join of this and this in the ratio two is to three. कहने का क्या मतलब है, देखिए ये जो एक्सरसाइज है बच्चों वो सेक्शन फॉर्मूले के ऊपर चल रही है और मैंने आपको पहले ही बताया था कि section formula सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस साल आपके जो सिलेबस है उसमें से एरिया ऑफ ट्रायंगल को हटा दिया गया है ना, इस साल के लिए सिर्फ अभी फ़िलहाल में हटाया है। तो अब section formula पहले से ही इंपॉर्टेंट था, अब और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन बनने के चांसेस अब सबसे ज़्यादा इस कॉन्सेप्ट में से हैं जो 10th class के आपके बोर्ड्स होंगे। तो देखिए इसका कॉन्सेप्ट मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, प्रूफ पहले डाल दिया, आप मेरी प्लेलिस्ट में देखिए, और एग्जाम्पल्स भी अपलोड कर दिए हैं। तो क्या है क्वेश्चन का मतलब, आपसे बोल रहा है कि बताइए उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे जो इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है ना उस पर पड़ा हुआ है और उस लाइन को टू इस टू थ्री के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। अगर मैं आपको फिगर के थ्रू समझाऊं तो फिगर के थ्रू समझ लीजिए। जैसे सपोज ये ए पॉइंट है, ये वाला माइनस वन कॉमा सेवन, और इधर आपको बी पॉइंट दिया हुआ है फोर कॉमा माइनस थ्री, और मान लीजिए इस पर कोई एक पॉइंट पी पड़ा हुआ है x comma y which divides the line segment A B in the ratio two is to three. ठीक है, ये टू इज टू थ्री के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। ऐसे करके ये फिगर थोड़ा सा मैंने बना दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हमें एम इज टू एन जो रेशियो है वो क्या दिया हुआ है, टू इज टू थ्री। रेशियो को मैंने बताया था एम इज टू एन से डिनोट करते हैं। ठीक है, अब पी पॉइंट section formula क्यों यूज करते हैं हम, section formula इस पी पॉइंट को फाइंड करने के लिए यूज किया जाता है। तो सबसे पहले मैं इसमें फॉर्मूला लिखूंगा पी एक्स कॉमा वाई, जो मैंने पॉइंट माना है। ठीक है, आप लिख लीजिएगा let the point be P x comma y. First of all formula is M x two plus N x one upon M plus N comma M y two plus N y one upon M plus N. ठीक है, ये आपका जानते ही हैं सभी फॉर्मूला होता है। एम, एम की जगह स्टूडेंट्स 2 आएगा, एक्स टू बच्चों x one y one x two y two, तो एक्स टू की जगह 4 आ जाएगा। आप चाहें तो एग्जाम में पेंसिल से उसके ऊपर रफली लिख सकते हैं x one y one x two y two, यहाँ पर बाद में जाके रब कर दीजिएगा। एन की जगह कितना है 3, ठीक है, एम की जगह 2 था, एन की जगह कितना है 3, एक्स वन की जगह कितना है माइनस का 1 अपॉन एम प्लस एन का मतलब 2 प्लस 3, ओके, एम की जगह फिर से टू, वाई टू की जगह कितना है माइनस का थ्री, एन की जगह थ्री है और वाई वन की जगह सेवन है अपॉन टू प्लस थ्री। यहाँ तक आप सभी को क्लियर हो गया होगा। उसके बाद में two into four eight, eight में से अगर थ्री गए तो five upon five comma minus का सिक्स और प्लस का ट्वेंटी वन, फिफ्टीन बचेंगे, नीचे फाइव, तो answer will be one comma three. Clear? क्योंकि फाइव से फाइव वन टाइम्स और फाइव से फिफ्टीन थ्री टाइम्स कट जाएगा। तो ऐसे हम with the help of section formula किसी भी पॉइंट को जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये मैंने आप लोगों के लिए क्वेश्चन नंबर टू लिख दिया है। यहाँ पर दिया हुआ है find the coordinates of the point of trisection of the line segment joining this and this. आपको दो पॉइंट्स दिए हुए हैं। सपोज हम यहाँ पे एक फिगर बना लेते हैं ए बी। ए पॉइंट है आपके पास में फोर कॉमा माइनस वन और बी है minus two comma minus three. Clear है इतना? फोर कॉमा माइनस वन। आपसे कह रहा है पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन, क्या मतलब है? इस लाइन को थ्री इक्वल पार्ट्स में कुछ पॉइंट्स डिवाइड कर रहे हैं, तो आपको उन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने हैं। अब ट्राइसेक्शन थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं तो ये पक्की बात है कि सिर्फ यहाँ पे दो ही पॉइंट्स होंगे, क्योंकि टू पॉइंट्स जो होंगे तो वो थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं किसी लाइन को, वन टू थ्री। ठीक है, ट्राइसेक्शन का मतलब इक्वल थ्री पार्ट्स होता है, मतलब हमारे पास जो रेशियो है वो रहेगा आपका one is to one is to one, क्योंकि ट्राइसेक्शन मतलब थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना, और इक्वल पार्ट्स जब डिवाइड करेगा तो ratio will be one is to one is to one. Equal parts है ना तो ratio one is to one रहता है। इन दोनों कोऑर्डिनेट्स को आप पहले कुछ मान लीजिए, जैसे इसे मान लीजिए आप एक काम करते हैं, एक्स और वाई तो फॉर्मूले में होता है, फिर प्रॉब्लम होती है आप लोगों को लिखने में, तो इन्हें हम किसी और से डिनोट कर देते हैं, जैसे ए वन बी वन और ए टू बी टू। ठीक है students, A one B one A two B two मैंने इससे इसे डिनोट कर दिया है। अब यहाँ पे जब आप निकालेंगे फॉर पॉइंट पी, मान लेते हैं हम पॉइंट पी के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि एक बार में एक ही पॉइंट निकलेगा, दो तो निकलेंगे नहीं, है ना। तो पॉइंट पी के लिए जब हम बात करेंगे तो रेशियो क्या होगा, इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है ratio. M is to N क्या होगा, एम इज टू एन होगा वन इज टू टू। आपको ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, रेशियो। रेशियो आपको ध्यान रखना है। ध्यान क्या रखना है मतलब पता होना चाहिए, लॉजिक है, कोई रटना थोड़ी है। एम इज टू एन का मतलब क्या है, जब पी पॉइंट के लिए बात कर रहे हैं तो रेशियो होगा A P is to P B. आपको ये क्यू पॉइंट नहीं दिखना चाहिए। A P is to P B, तो ए पी तो वन है, लेकिन पी बी कितना, वन, और ये वन टू हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए मैंने वन इज टू टू लिया।
अब मैं यहाँ पे पी पॉइंट लिखूंगा A one comma B one, ठीक है, ये कॉमा है, मैं थोड़ा और ठीक से बना देता हूँ, लीजिए बन गया। फॉर्मूला आप सभी को पता ही है, फॉर्मूला क्या है, M X two plus N X one. तो मैं बार बार फॉर्मूला लिख के आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, फॉर्मूला अभी फर्स्ट क्वेश्चन में बता भी दिया मैंने। एम, एम का मतलब वन, ठीक है, एक्स टू, एक्स टू की जगह कितना आएगा, माइनस का two, X two plus N X one, N की जगह टू, एक्स वन की जगह कितना आएगा four, upon M plus N, M plus N का मतलब one plus two, comma M की जगह वन, वाई टू की जगह माइनस का थ्री, प्लस एन की जगह टू, वाई वन की जगह माइनस का one, upon M plus N, ठीक है। ये लीजिए यहाँ पे, हाँ भाई माइनस का टू और प्लस का एट, ओवरऑल बचेगा सिक्स अपॉन थ्री, माइनस का थ्री और माइनस का टू, माइनस का फाइव अपॉन थ्री, यहाँ तक कोई परेशानी नहीं है। थ्री से ये कट जाएगा, हो जाएगा टू कॉमा माइनस का फाइव अपॉन थ्री। ये फ्रैक्शन में ही आ रहा है, आने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, आ रहा है तो आने दीजिए। माइनस का थ्री है, माइनस का टू, माइनस का फाइव, ठीक। तो ये हमारा क्या निकल आया, पॉइंट पी के लिए हो गया। अब यहाँ तक आप सभी ने नोट कर लिया होगा, ठीक है। अब बात करेंगे इसी में पॉइंट क्यू के लिए। तो पॉइंट क्यू के लिए जब हम बात करेंगे स्टूडेंट्स, तो ये जो रेशियो है वो क्या हो जाएगा इस बार, two is to one. Ratio two is to one क्यों हो जाएगा, क्योंकि अब हम लेंगे क्यू पॉइंट के लिए, पी आपको नहीं दिखना चाहिए, A Q is to Q B, और ए क्यू कितना है टोटल टू, तो टू इज टू वन हो जाएगा। फॉर्मूले में आपका जो है, यहाँ पे मैं इसे हटा ही देता हूँ क्योंकि अब तो फॉर्मूले में चेंज हो जाएगा हर जगह, ठीक है। एक मिनट बस, चेंज क्या होगा, रेशियो चेंज होगा, कोऑर्डिनेट्स तो वही हैं, X one Y one X two Y two जो लेते हैं, लेकिन कोऑर्डिनेट्स की जगह बस वो चेंज हो जाएगा आपका M is to N, A two comma B two, ठीक है। क्यू देखिए, एम, एम की जगह टू, एक्स टू की जगह फिर से वहां से देखेंगे तो माइनस का two plus N, X one की जगह देखेंगे four upon M plus N, वहां से M Y two, Y two का मतलब माइनस का थ्री प्लस एन, एन की जगह वन और वाई वन की जगह माइनस का one upon two plus one. Clear हो गया होगा यहाँ तक। माइनस का फोर और ये प्लस का फोर, ज़ीरो अपॉन थ्री, ये माइनस का सिक्स और माइनस का वन, ओवरऑल हो जाएगा माइनस का सेवन अपॉन थ्री। तो आंसर इसका जो फाइनली आएगा वो आएगा zero comma minus seven upon three, क्योंकि आप सभी जानते हैं ज़ीरो अपॉन समथिंग क्या होता है, ज़ीरो होता है, तो zero comma minus seven upon three. तो ये पी और क्यू दोनों वो पॉइंट्स हैं जो इस लाइन को ट्राइसेक्ट कर रहे हैं, मतलब थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं। I hope आपको क्लियर हो गया होगा।
देखिए स्टूडेंट्स, ये मैंने क्वेश्चन नंबर फोर्थ लिख दिया है। थर्ड क्वेश्चन आप देख सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन जो है मैंने इसलिए नहीं कराया है, क्वेश्चन बहुत बड़ा है, उसमें एक फिगर दिया हुआ है, लेकिन वो क्वेश्चन सिर्फ दिखने दिखने में बड़ा है, उसका जो सॉल्यूशन है वो बहुत सिंपल, बहुत छोटा है और फर्स्ट और सेकंड की जैसे ही हो जाएगा, ठीक है, इसीलिए मैंने फोर्थ क्वेश्चन कराया है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है find the ratio in which the line segment joining the points this and this is divided by minus one comma six. अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक आपको रेशियो दिया जा रहा था और वो पॉइंट जो डिवाइड कर रहा था वो पूछा जा रहा था, लेकिन अब आपको वो डिवाइड करने वाला पॉइंट दे रखा है और आपसे इस बार रेशियो पूछा गया है, ठीक है। तो अगर मैं फिगर के थ्रू बात करूं तो सपोज ये ए है, ये बी है। ए आपको दे रखा है minus three comma ten, B आपको दे रखा है सिक्स कॉमा माइनस एट, और वो पॉइंट जो पी है वो इस बार दे रखा है माइनस वन कॉमा सिक्स, ठीक है। आपसे पूछा गया है किस रेशियो में ये point minus one comma six इस लाइन सेगमेंट को डिवाइड कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, let the ratio be K is to one. अब आप कहेंगे कि सर रेशियो अभी तक आप एम इज टू एन ले रहे थे, लेकिन अब के इज टू वन क्यों? इसका पूरा कॉन्सेप्ट कैसे, क्या रीज़न, सब मैंने आपको एग्जाम्पल्स में बताया हुआ है। आपने अगर वो मेरी अगर वीडियो नहीं देखी है तो पहले आप प्लेलिस्ट में एग्जाम्पल्स देख लीजिए इस वाली एक्सरसाइज के, exercise 7.2 के एग्जाम्पल्स, इससे जस्ट मैंने पहले ही अपलोड किए, उसमें ये के इज टू वन का पूरा कॉन्सेप्ट समझा रखा है मैंने, ठीक है। अब देखिए हम मान लेते हैं कि वो रेशियो के इज टू वन है, मतलब ये जगह लेगा एम इज टू एन की जगह, एम की जगह के और एन की जगह वन। तो क्या फॉर्मूला होता है, P point minus one comma six, यही तो रखते हैं, पॉइंट ही तो रखा जाता है यहाँ पे जो डिवाइड करता है। और यहाँ पे आता है एम एक्स टू, एम की जगह के, एक्स टू की जगह सिक्स। देखिए मैं फॉर्मूला इसलिए नहीं रख रहा हूँ ताकि आप लोगों का टाइम बचे, फॉर्मूला मैं लिख सकता हूँ लेकिन आप लोग समझदार हैं, आप लोग लिख ही लेंगे क्योंकि आपका टाइम बचेगा। बार बार एक फॉर्मूला लिखूं, वही फॉर्मूला चल रहा है। एम एक्स टू की जगह सिक्स प्लस एन की जगह वन, एक्स वन की जगह माइनस का three upon M plus N मतलब K plus one, M Y two, M Y two का मतलब के इंटू माइनस का eight plus N Y one की जगह टेन अपॉन के प्लस वन। यहाँ से सिर्फ माइनस वन कॉमा सिक्स रह जाएगा ये, और ये हो जाएगा सिक्स के माइनस का थ्री अपॉन के प्लस वन, और ये माइनस का एट के प्लस का ten upon K plus one. I think आपको यहाँ तक सब क्लियर हो गया होगा।
इसको हम इसके इक्वल रखेंगे, x को, ये x का कोऑर्डिनेट है ना, six k minus three upon k plus one is equals to minus one, और इस वाले को minus eight k plus ten upon k plus one को हम इक्वल रखेंगे सिक्स के। वाई कोऑर्डिनेट को वाई के इक्वल रखेंगे। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो six k minus three is equal to मिलेगा माइनस के माइनस वन, और यहाँ से minus eight k plus ten is equal to मिलेगा सिक्स के प्लस सिक्स। सिक्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा ना दोनों में। अब कुछ स्टूडेंट्स मेरे से पूछते हैं कि सर वैल्यू तो यहाँ से भी निकल आएगी एक से, तो क्या दोनों को करना ज़रूरी है? यस, दोनों को करना ज़रूरी है। हमें देखना पड़ता है अगर दोनों से के की वैल्यू सेम आ रही है तो, तो वहाँ पे वो रेशियो सही है, वो पॉइंट सेटिस्फाई कर रहा है। अदरवाइज़ अगर दोनों से के की वैल्यू अलग आती है तो वहाँ पे वो कोई भी ऐसी के की वैल्यू मतलब वो रेशियो नहीं होगा, या फिर पॉइंट में कोई गलती होगी, उसे सेटिस्फाई नहीं कर रहा होगा, या फिर आपसे कैलकुलेशन में मिस्टेक होगी। तो आपको दोनों निकाल के मैच करने हैं कि आपकी के की वैल्यू दोनों से सेम आ रही है या नहीं। माइनस के इधर आके पॉजिटिव होगा, सेवन के हो जाएगा, ये उधर जाके प्लस होगा तो थ्री में से वन जाएगा तो टू बचेगा, कॉमा लगा देता हूँ। यहाँ पे आएगा तो माइनस का फोर्टीन के हो जाएगा, ये उधर जाएगा तो माइनस का फोर। तो स्टूडेंट्स यहाँ से के की वैल्यू आ रही है टू अपॉन सेवन और यहाँ से भी के की वैल्यू आ रही है टू अपॉन सेवन। माइनस से माइनस कैंसिल, टू से टू टाइम्स, टू से seven times. Therefore ratio, ratio क्या था, के इज टू वन था, और के की वैल्यू क्या आ रही है two is to two upon seven, तो two upon seven is to one. अब मैंने आपको बताया था रेशियो का ये रूल होता है, आप दोनों में ऊपर की साइड सेवन का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ से ये रेशियो हो जाएगा टू इज टू सेवन, या फिर डायरेक्टली मैं बोलूँ तो सेवन वन ज़ार सेवन, ऐसे मल्टीप्लाई करके नीचे हटा देते हैं, या पूरे में सेवन का मल्टीप्लाई किया, रेशियो का रूल होता है। तो आपका जो आंसर है इस वाले का कि क्या रेशियो में डिवाइड करेगा, वो आंसर है टू इज टू सेवन। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा प्रॉपर। देखिए स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि find the ratio in which the line segment joining A one comma minus five and B minus four comma five is divided by the x axis. अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो अभी की तरह क्वेश्चन है, अभी थोड़ी देर पहले भी तो रेशियो ही फाइंड किया था। यस, बट इसमें और इसमें थोड़ा फ़र्क है। वहाँ पे आपको एक पॉइंट दे रखा था पी की, ये पॉइंट है माइनस वन कॉमा सिक्स था आई थिंक, ये डिवाइड कर रहा है, लेकिन यहाँ पे बोला हुआ है is divided by the x axis. और अगर मैं बात करूँ कि उसमें और इसमें दोनों में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो वो ये वाला, वो वाला नहीं, वो तो हर कोई कर लेगा, कर तो इसे भी हर कोई लेगा, लेकिन फिर भी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको इसमें दिमाग लगाना है is divided by x axis, मतलब वो पॉइंट हमें क्या लेना है, वहाँ पे दिया था, इसमें सोचना है। अब बच्चों आप सभी जानते हैं कि कोई भी पॉइंट अगर एक्स एक्सिस पे है, ठीक है, तो उसकी जो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है, जनरल फॉर्म जो होती है किसी भी पॉइंट की जो एक्स एक्सिस पे है, वो होती है एक्स कॉमा ज़ीरो, ठीक है। अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि सर वो पॉइंट अगर नेगेटिव एक्स एक्सिस पर हुआ तो, बिल्कुल, लेकिन हम उसकी फॉर्म को एक्स कॉमा ज़ीरो ही लेके चलते हैं। अगर वो नेगेटिव एक्स एक्सिस पे होता है तो अपने आप एक्स की वैल्यू वहाँ पे माइनस में आ जाएगी, तो पता चल जाएगा कि वो पॉइंट जो है नेगेटिव एक्स एक्सिस पे है। बट हम लोग लेट करके उसे एक्स कॉमा ज़ीरो ही चलेंगे। हम्म? जैसे कोई भी पॉइंट अगर वाई पे होता है तो क्या मानते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन में एक चेंज किया जा सकता है। जैसे ये वाला क्वेश्चन जो आप पढ़ रहे हैं इसमें x की जगह बस y axis कर देता अगर, तो आप क्या पॉइंट लेते, ज़ीरो कॉमा वाई, ठीक है, क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म y axis पर ज़ीरो कॉमा वाई होती है किसी भी पॉइंट की, एक्स एक्सिस पे एक्स कॉमा ज़ीरो। वो निकालने के बाद, रेशियो निकालने के बाद आपसे बोल रहा है also find the coordinates of the point of division, मतलब जो ये पॉइंट आप ले रहे हैं ना एक्स कॉमा ज़ीरो, ये पॉइंट भी बताना है कौन सा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फिर सबसे पहले वही वाली बात लिखेंगे, let the point be P x comma zero. अच्छा फिगर बनाऊं क्या? फिगर की कोई रिक्वायरमेंट तो है नहीं है, वही ए और बी है, ऐसे लाइन बनेगी पिछले वाले की तरह, उस पर बीच में पी पॉइंट डाला था, माइनस वन कॉमा सिक्स लिख दिया था, इसमें एक्स कॉमा ज़ीरो लिख दूंगा, बस इतनी सी फ़र्क है, ठीक है। चलो फिर भी बना देता हूँ, अभी किसी को समझ में नहीं आए तो मान लेते हैं ऐसे करके point P x comma zero, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है। देख लीजिए ए पॉइंट कितना दिया हुआ है, पॉजिटिव वन माइनस फाइव, और बी दिया हुआ है माइनस फोर कॉमा फाइव, ठीक है। चेक कर लूँ एक बार, हाँ यही दिया हुआ है। पॉइंट्स में कोऑर्डिनेट्स में गलती नहीं होनी चाहिए वरना सब गलत हो जाएगा। तो कहाँ थे हम, पॉइंट दिया है, ठीक है। अच्छा अब इसमें दो चीज़ें माननी है students, let the point be P x comma zero and ratio be K is to one. भाई रेशियो भी तो मानना पड़ेगा भाई, मेन तो उसने रेशियो ही पूछा है आपसे। Okay, P x comma zero क्या होता है, एम एक्स टू, एम की जगह क्या आएगा के, एक्स टू देख सकते हैं आप वहां से माइनस का फोर प्लस एन की जगह वन, एक्स वन की जगह क्या आ जाएगा पॉजिटिव वन, ये रहा x one upon M plus N मतलब K plus one comma M Y two, M की जगह के, वाई टू का मतलब फाइव प्लस एन की जगह वन, वाई वन का मतलब minus five, M Y M X M Y two plus N Y one, Y one ये रहा, और के प्लस वन। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट्स जैसा कि आप जानते ही हैं, इसको तो एक्स कॉमा ज़ीरो ही लिखेंगे सिर्फ। ये क्या हो जाएगा, माइनस का फोर के प्लस का वन अपॉन के प्लस वन, ये क्या हो जाएगा माइनस का फाइव के minus five upon K plus one. अब देखिए एक्स का कोऑर्डिनेट x के इक्वल, y का कोऑर्डिनेट y के इक्वल is equal to में क्या, ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद ये जो पॉइंट ऑफ डिवीजन है बाद में निकालेंगे, ये भी वेरिएबल ये भी वेरिएबल, दोनों तो सॉल्व नहीं हो पाएंगे, पहले इसे सॉल्व करते हैं। चलिए ये k प्लस वन ज़ीरो में मल्टीप्लाई होगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से, इट विल बी ज़ीरो, बचेगा क्या, five k minus five is equals to zero, five k is equals to five and k will be equal to one. K की वैल्यू वन आ जाएगी। अब जो के की वैल्यू वन, अब देखिए के की वैल्यू बनाने का क्या मतलब है, रेशियो तो आ गया मेरे पास में, रेशियो क्या था, के इज टू वन था और के की वैल्यू आई है वन, तो रेशियो क्या हो गया, वन इज टू वन है। इससे मुझे पता चल गया कि वो मिड पॉइंट है <laughs> वो वहाँ पे रेशियो वन इज टू वन आ रहा है, मतलब वो मिड पॉइंट है, ठीक है। अब उस के की वैल्यू को वन को जब आप यहाँ पे पुट कर देंगे, इधर कर देता हूँ ताकि आपको क्लियरली दिखेगा, यहाँ के की वैल्यू वन पुट कर देंगे तो एक्स की वैल्यू निकल के आ जाएगी। के की वैल्यू यहाँ रख दीजिए, minus four into one plus one upon one plus one, तो फाइनली ये बचेगा माइनस का थ्री अपॉन टू। हम्म, क्यों, minus four plus one minus three नीचे टू, तो एक्स की value minus three upon two आ गई। देयर फोर बच्चों वो पॉइंट ऑफ डिवीजन आपसे पूछ रहा है, point P x comma zero माना था, एक्स की वैल्यू क्या है माइनस थ्री बाई टू और कॉमा ज़ीरो, तो ये लीजिए पॉइंट निकल के आ गया। और देखिए जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बात बताई थी कि वो पॉइंट अगर नेगेटिव एक्स एक्सिस पे हुआ, अपने आप एक्स नेगेटिव आ गया, तो आपको ज़रूरत नहीं है सोचने की कि यहाँ पे एक्स कॉमा ज़ीरो ले या माइनस एक्स कॉमा ज़ीरो, अपने आप नेगेटिव आके उसने बता दिया कि भाई वो पॉइंट नेगेटिव एक्स एक्सिस पर पड़ा हुआ है, ठीक है, ये चीज़ है। तो आप यहाँ से आराम से देख सकते हो, देखिए वेरीफाई भी कर सकते हैं अपना आंसर कि सही है कि नहीं। रेशियो वन इज टू वन आ रहा है, मतलब ये पी क्या है, मिड पॉइंट हो गया। अब मिड पॉइंट का फॉर्मूला भी तो आपको पता है, x one plus x two upon two, y one plus y two upon two. Check करके देखा हूँ, देखो प्लस वन और minus four minus three upon two आ रहा है, y one plus y two minus five plus five zero upon two zero आ रहा है। यानी यहाँ से ये भी कंफर्म हो गया कि हाँ हमारा रेशियो सही है और हमारे पॉइंट्स भी अकॉर्डिंग टू दिस रेशियो बिल्कुल सही है। तो बच्चों ये था क्वेश्चन नंबर फाइव, आई होप आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। देखिए स्टूडेंट्स, ये मैंने आप लोगों के लिए क्वेश्चन नंबर सिक्स नोट कर दिया है। यहाँ पर क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में सभी बच्चे देखेंगे। If one comma two, four comma y, x comma six and three comma five are the vertices of a parallelogram. सभी बच्चे जानते हैं पैरेललोग्राम को ऐसे लिख सकते हैं, टेकन इन ऑर्डर, ये चार पॉइंट्स हैं, कोऑर्डिनेट्स हैं, वर्टिसेस हैं पैरेललोग्राम के। आपको एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। सभी जानते हैं आप पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज़ के बारे में, क्योंकि नाइन्थ क्लास तो सभी ने पढ़ी हुई है। मान लेते हैं ये एक पैरेललोग्राम है ए बी सी डी, ठीक है, थोड़ा रफली बनाए, ऐसे ही है, एडजस्ट कर लीजिएगा। कोऑर्डिनेट्स लिख दूं, लिख देता हूं कोऑर्डिनेट्स, वरना हो सकता है समझ में कम आए। ए के वन कॉमा टू है, बी का फोर कॉमा वाई है, सी का एक्स कॉमा सिक्स है, डी का थ्री कॉमा फाइव है। अच्छा बच्चों, मैं एक चीज़ और बता रहा था बीच में, देखिए मुझे ध्यान आ गया है तो मैं बता देता हूँ अचानक से कि कुछ बच्चे मुझसे जहाँ अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे जुड़े हुए हैं बोलते हैं कि सर आपने वीडियो पोस्ट नहीं की, जबकि मैं वो वीडियो पोस्ट कर चुका होता हूँ, और वो मुझसे बोलते हैं कि सर आपने वीडियो पोस्ट क्यों नहीं कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपके पास शायद नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पाता है, जिसकी वजह से आपको पता ही नहीं चलता है कि मेरी वीडियोस आ चुकी है या मैंने अपलोड कर दी है। हम्म? तो उसका एक कारण ये भी हो सकता है कि आप लोगों ने सब्सक्राइब तो कर रखा है चैनल को, लेकिन आपने बेल आइकन को हिट नहीं किया हुआ है। कहने का मतलब बेल आइकन को जब आप प्रेस करेंगे, हिट करेंगे, तो वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आपको क्या सारे नोटिफिकेशन चाहिए या कुछ नोटिफिकेशंस चाहिए। तो आप वहाँ पे ऑल को जो है प्रेस कर लीजिएगा, हिट कर दीजिएगा, मतलब ऑल नोटिफिकेशंस पर क्लिक करेंगे तब आपको जा कर के मेरी सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। अकेले सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होता, मतलब सब्सक्राइब करने से ज़रूरी नहीं है कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिले या सारी वीडियोस का आपको वहाँ पे पता चल पाए कि हाँ मैंने अपलोड किया नहीं। तो सब्सक्राइब तो करना ही है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन उसके साथ में बेल आइकन को ज़रूर हिट करना है, ठीक है। और फिर ऑल पे क्लिक कर देना है, जब जाके आपको मेरी सारी वीडियोस के बारे में पता चलेगा, ताकि आपको दिक्कत ना हो। ये आप ही लोगों के लिए है। चलिए, और ये मुझे कैसे पता चला, क्योंकि बच्चों के मैसेजेस आते हैं जब मुझे पता चलता है कि हाँ आप लोगों को पता ही नहीं है मेरी वीडियोस आ चुकी होती हैं। तो देखिए ऐसे करके ये टेकन इन ऑर्डर का मतलब है चारों लाइन से लिए ए बी सी डी चार वर्टिसेस हैं। आपसे कह रहे हैं एक्स और वाई निकालिए। अब आपको ये पता होना चाहिए, नाइन्थ क्लास की प्रॉपर्टी है कि the diagonals of a parallelogram bisect each other. तो इसका यहाँ कॉन्सेप्ट से क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए ये भी डायगोनल है, ये भी डायगोनल है, ये ओ पॉइंट है। बाइसेक्ट ईच अदर का मतलब है कि O A is equals to O C और O B is equals to O D, equal parts में डिवाइड करता है। अच्छा, तो मुझे आप एक बात बताइए, अगर ओ ए ओ सी के इक्वल है तो हम ये कह सकते हैं O is the mid point of A C, mid point ही तो होगा।
और अगर ओ बी ओ डी के इक्वल है तो same O is the mid point of B D. अब ओ पॉइंट दोनों में आ रहा है तो ये ओ पॉइंट तो अपने ऊपर ही लाई करेगा ना, अपने ऊपर ही कोइंसाइड करेगा। तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ mid point of A C is equals to mid point of B D? बिल्कुल बोल सकता हूँ, क्योंकि ए सी का मिड पॉइंट भी ओ है और बी डी का मिड पॉइंट भी ओ है, तो ओ तो ओ के इक्वल ही रहेगा, ओ के कोऑर्डिनेट्स तो ओ के कोऑर्डिनेट्स के इक्वल ही रहेंगे। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स कॉन्सेप्ट लगेगा, पहले हम लिखेंगे, एक लाइन लिखेंगे, वी नो दैट, एग्जाम में आपको ऐसे ही लिख के आना है, we know that the diagonals of a parallelogram bisect each other. हमें पता है कि ये बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, therefore mid point of A C is equals to mid point of B D. एक में मैंने कंप्लीट पूरा लिख दिया, एक में शॉर्ट, शॉर्ट फॉर्म डाल दी, ठीक है, मिड पॉइंट। अब मिड पॉइंट का फॉर्मूला आप सब जानते हैं, मैंने पहले बताया भी है, लेकिन एक बार लिख देता हूँ, इसके क्वेश्चन ज़्यादा टाइम आए नहीं है इसीलिए। X one plus x two upon two comma y one plus y two upon two, अगर ये मैंने स्मॉल लेटर्स से डिनोट किया है तो इस वाले को मैं कैपिटल लेटर्स से डिनोट कर दूंगा, वरना दोनों एक जैसे लगेंगे और आपको लगेगा कि सर कैंसिल आउट कर दीजिए दोनों तरफ से, है ना। ये capital x one plus x two, ध्यान से किसका मिड पॉइंट है, ए सी का, गलती से जल्दबाजी में ए बी को मत ले लीजिएगा, ए सी का मिड पॉइंट है तो ए और सी के कोऑर्डिनेट्स दिखने हैं बस आपको। X one plus x two यही तो लेते हैं, x one y one x two y two, तो x one plus x two मतलब क्या आ जाएगा यहाँ पे, one plus x upon two, y one plus y two, y one plus y two mean two plus six upon two. Hmm, B D के लिए देखेंगे, B D x one four plus x two three, y one plus y two, y plus five upon two. तो यहाँ से स्टूडेंट्स ये तो आ जाएगा। अच्छा चलो मैं एक लाइन लिख ही देता हूँ, one plus x upon two और ये आपका six plus two eight upon two यानी कि फोर, ये आपका सेवन अपॉन टू और ये y plus five upon two. अब आप भी जानते हैं एक्स का कोऑर्डिनेट एक्स के इक्वल रखा जाएगा, मतलब one plus x upon two is equals to seven upon two और यहाँ से y plus five upon two is equals to four. Two से ये वाला टू कैंसिल हो जाएगा, x plus one is equals to seven बचेगा, तो यहाँ से x की वैल्यू तो आ जाएगी सिक्स और ये टू फोर ज़ार एट हो जाएगा, तो and y plus five is equals to बचेगा eight, y plus five two का फोर में मल्टीप्लाई होके एट हो जाएगा, तो y की वैल्यू आ जाएगी स्टूडेंट्स थ्री। बस ख़त्म। हम्म, क्यों? हमसे x और y की वैल्यूज़ पूछी गई थी, x की वैल्यू आ रही है सिक्स और y की वैल्यू आ रही है आपकी थ्री, तो ये सॉल्यूशन इसका ऐसे करके ख़त्म होगा। तो हमने इसके कितने क्वेश्चंस ख़त्म किए? छः क्वेश्चंस। बच्चों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी ना हो, क्योंकि आप ही कहते हैं सर बहुत वीडियोज़ लेंदी होती हैं, मैं आराम आराम से समझाता हूँ एक एक चीज़, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो वीडियो लेंदी हो रही है होने दीजिए, नॉलेज आपको प्रॉपर मिलती रहे, तो फिर भी बहुत ज़्यादा लेंदी ना हो, इसलिए इस वीडियो को मैं बस यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ, छः क्वेश्चंस तक करा के। आगे के जो क्वेश्चंस हैं मैं बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा, वो भी आप मेरी प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहूँ। और आप मेरे डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा, मैं अपने पेजेस के लिंक दे दूंगा, Instagram page, Facebook page, Unacademy page. अगर कोई बच्चा मुझसे अनअकैडमी पर ज्वाइन होना चाहे तो हो सकता है, मैं अपना रेफरल कोड भी लिख देता हूँ। अगर कोई बच्चा अनअकैडमी पर मेरा रेफरल कोड यूज़ करता है तो <coughs> तो उसे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा फ़ीस में। और मेरा रेफरल कोड है मोहित ए, ठीक है, मोहिता, मोहित ए, मोहित अग्रवाल नाम है इसीलिए। रेफरल कोड वो होता है जब आप अप्लाई करेंगे अनअकैडमी पर तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। अनअकैडमी का जो लिंक है वो भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ आप मुझे सर्च कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं। Thank you so much.